नमस्कार मेरे पशुपालक साथियों, आज एक और मुर्रा का नायाब नगीना आप भाइयों के सामने मैं रिप्रेजेंट कर रहा हूँ। देखिए जी, छोटा सा बच्चा है अभी, मेरे ख्याल से लगभग दो दो दांत है कि खीरा ही होगा अभी तक। तो ये bull है जी Commando, और बहुत ही स्पेशल bull है हमारा। बहुत ही स्पेशल क्यों है उसका भी मैं वीडियो में आपको जिक्र करूंगा। इसकी माँ की बात करूं तो बड़ी फेमस इसकी माँ है, हरियाणा और पंजाब की मैं कहूँगा चहेती है। और आज से नहीं, अब तो थोड़ी उम्र उसकी ज़्यादा हो गई है, जब यंग थी उसी टाइम से है। तो इसके बारे में बात करें उससे पहले बताना चाहूँगा, जो भाई हमारे साथ नए जुड़े हैं, ये वीडियो लेके आ रहे हैं जी Hisar Sperm Biotech HSB से, और गूगल मैप पे आप डालोगे Hisar Sperm Biotech तो हिसार में हमारी लोकेशन है सरसाना गांव में। जो भी भाई आना चाहते हैं वो आ भी सकते हैं, चाहे वो bull देखने का काम हो या semen लेने का काम हो, हमारे यहाँ कोई किसी तरह की मनाही नहीं है। तो अभी बात करें इस bull के बारे में, Commando इसका नाम हमने रखा है, और ये हमारे पास आया है जी पवित्र भाई के यहाँ से। पवित्र भाई माछीवाड़ा से, लुधियाना से, सरस्वती भैंस के मालिक, और कई सारे bull जो हैं भाई के हाथ से आए हैं, चाहे वो एचएफ के हों, चाहे वो जर्सी के हों, चाहे वो मुर्रा के हों। भाई ने काफ़ी मदद हमारी इस काम में की है। तो आ, Commando के बारे में अभी बात करूं तो इसकी माँ 25 किलो 300 ग्राम दूध, एक रानीला में भैंस होती थी, जो हमारे हरियाणा के भाई हैं वो जानते हैं। तो इसमें दूध कितना अभी कित, आपने 12 दिन की बताई ब्याई हुई,
बारह तेरह दिन तेरह दिन हो गए और दिन तेरह दिन की है।
12-13 दिन की ब्याई हुई, 21 किलो दूध है।
हाँ जी, ये जी भगवान ने चाहे ना तो घना दिन को नहीं, बारह तेरह दिन के बाद मेरा न्यू गमन से जी अट्ठाईस प्लस कर दे, तीस तो करो ना भी करो, लोग तो नहीं कहा तीस करे है, लेकिन मैं अट्ठाईस प्लस की कहूँ, घनी को नहीं कहूँ।
कितना दूध निकाल देगी ताऊ जी है? 28 किलो दूध आज से 12 दिन के बाद ताऊ जी करें। इसकी माँ 25 किलो 300 ग्राम दूध, एक रानीला में भैंस होती थी, जो हमारे हरियाणा के भाई हैं वो जानते हैं। किसी टाइम पे आज से कई साल पहले 7-7 8-8 लाख रुपए उस भैंस के लगाए भी थे। Milk विद ब्यूटी, दूध के साथ सुंदरता भी बहुत ही बढ़िया। अभी जो आप वीडियो देख पा रहे हैं इसकी माँ की, वो ताऊजी राम सिंह पांडवान हैं, उनके घर पे ये वीडियो हमने शूट किया था। और बड़े थोड़े टाइम की ब्याई हुई का आप आर्डर और थन देखेंगे तो बहुत ही लाजवाब चीज़ है, और लाजवाब ही जो है ये बच्चे पैदे पैदा करेगा bull. इसके बारे में मैं बताना चाहूँगा आप भाइयों को, इससे डायरेक्ट क्रॉसिंग की बात करूँ तो एक जो शेरे पंजाब की जो माँ है बीबो, उसको पवित्र भाई ने इससे डायरेक्ट ज्ञाबिन करवाया और फिर ये हमारे पास आ गया था। तो अभी थोड़ा थोड़ा इसका semen चालू हुआ है, ज़्यादा आप दबाव मत ना दें इसके semen के लिए, क्योंकि यंग bull है, अभी जवान है और जवान कटड़े इस अभी एक साल के बाद ही जो है ये पूरे semen पे आएगा। अभी मैं इसके बारे में बात करें, इसकी पीठ की क्वालिटी, सींगों की क्वालिटी बहुत ही लाजवाब है। एक और इसमें बात ऐड करनी रहेगी मेरे से, जो इसके फादर लाइन की मैं बात करूँ ना तो वो भी बहुत ही लाजवाब है। इसका जो फादर है वो लक्ष्मी dairy farm का जो सिकंदर bull है वो इसका फादर है, जिसकी माँ रानी है और रानी का भी मेलों में मेरे ख्याल से 25 प्लस दूध 26 के आसपास रहा था मुक्तसर के मेले में, और कई बार उसने दूध तुलवाया। तो फादर और मदर दोनों लाइनों से बड़ा स्ट्रॉन्ग है और रानी लावाली के नाम से इसकी माँ को जाना जाता है। भैंस को हरियाणा के लगभग ब्रीडर, लगभग पशुपालक जानते हैं। और फिर बाद में वो ताऊ जी के पास आई थी, राम सिंह पांडवान के पास। उस भैंस का ये बेटा है, बहुत अच्छे रिजल्ट देगा, एकदम लाजवाब रिजल्ट देगा, देख लेना आप चाहे, क्योंकि फादर मदर दोनों की लाइन से काफ़ी स्ट्रोंग है। ऐसे ऐसे कटड़े ही जो है एक रिवोल्यूशन लेके आएंगे, क्रांति लेके आएंगे हमारे पशुपालन के काम में। और हम जिस मकसद से चले हैं, केवल और केवल दूध की लाइन के ऊपर हमारा जो काम है, दूध की लाइन के ऊपर ही हमारा फोकस है, उसको ये कटड़े, इस कटड़े के ऊपर मैं स्पेशल जोर दे रहा हूँ क्योंकि इसकी माँ की जो ब्यूटी है वो बहुत बढ़िया है। अडर की क्वालिटी, सींगों की क्वालिटी, गर्दन की क्वालिटी वो बहुत ही लाजवाब है। तो माँ बहुत अच्छी है, फादर अच्छा है और कटड़ा खुद देखने में अच्छा है, तो बहुत अच्छे रिजल्ट आएंगे इसके। वैसे भी मैं बताना चाहूँगा, एक भी bull हमने हमारे farm पे ऐसा नहीं लेके आए हैं जो नस्ल सुधार में काम ना करे। और नस्ल का जो बिगाड़ की बात करें ना, वो मोस्टली जो पंचायती bull हमारे हरियाणा में होते थे, बहुत अच्छे जो है झोटियाँ उस टाइम पे पैदा होती थी। जब जो डाउनफॉल आया ना नस्ल में, जब, जब पहले तो ग्रो, ग्रोथ ऐसे चल रही थी, फिर जब नीचे की तरफ जब ग्राफ हुआ, अच्छी भैंसें मिलना कम हुई, अच्छे दूध की भैंसें मिलनी कम हुई, उसका एक मेन रीज़न रहा जब से semen आया है ना, इसमें जो डुप्लीकेट काम करने वाले जब से घुसे हैं, तब से जो है ब्रीड में डाउनफॉल आया है। चाहे वो semen हो, चाहे वो नेचुरल मैटिंग हो, बच्चा तो वैसा ही पैदा करना था, लेकिन इस काम में ऐसे ऐसे आदमी घुस गए जिनको केवल और केवल मकसद था पैसे कमाने से। किसी भी bull का डिजीज़ वाले जो बीमारियों से भरा हुआ bull है, उसका एवी लगाई, उसका semen भरा, उसको फील्ड में उतार दिया, पाँच रुपये में, छः रुपये में, दस रुपये में, इतना गंद मार्केट में फैला जिसकी अति हो चुकी है। और उस अति को देखते ही देखते हुए ही हमने ये एक जो काम शुरू किया था Hisar Sperm Biotech कि कुछ ना कुछ हमारे किसान भाइयों के लिए हम नया लेके आएंगे, असली चीज़ जो है वो किसान भाइयों तक पहुंचाएंगे। हमारे काम को जिसका पूरा निचोड़ आने में लगभग चार साल लग जाएँगे। एक साल के बाद जब भैंस ब्याएगी, गाय ब्याएगी, उसके तीन साल के बाद जब उसका बच्चा दूध पे आएगा, तब जाके आप किसान भाइयों को ये लगेगा कि दोबारा से जो है अच्छी भैंसें हमें मिलना शुरू हो गई हैं। तो डाउनफॉल के बारे में मैंने बता दिया कि इसका रीज़न था केवल और केवल नकली semen, डुप्लीकेट semen, जिसके ऊपर ना तो सरकार का कोई लंबा चौड़ा, सरकार चाहे तो दो दिन में बंद कर सकती है, और लेकिन सरकार का इस तरफ ध्यान नहीं है, ना नकली semen पे ध्यान है, ना दूध के रेट के ऊपर ध्यान है। एक आम पशुपालक मर रहा है, आम किसान मर रहा है, उसको अगर आगे हमें लेके जाना है तो नस्ल सुधार पे काम करना ही पड़ेगा। छः सात आठ किलो दूध पूरे दिन का देने वाली भैंसों को हमें छोड़ना पड़ेगा। पंद्रह के आसपास या पंद्रह से पार हमें जाना पड़ेगा। जिन भाइयों के यहाँ छः सात किलो दूध की भैंसें हैं, जैसे बहुत सारे एरिए हैं, यूपी में हैं, महाराष्ट्र में है, राजस्थान में है, एमपी में है, वहाँ आप हमारे semen को लगाएँ पशुओं के ऊपर और धीरे धीरे अगली जो दो तीन पीढ़ी आएंगी उसके बाद आपके यहाँ भी हरियाणा में जो है हरियाणा के जैसी भैंसें आपके पास तैयार हो जाएंगी। तो नस्ल सुधार पे काम करें, बच्चा तो लेना ही है। मान के चलो जहां आप एआई वर्कर को दो सौ रुपये दे रहे हैं semen रखवाने के, तो उसकी जगह आप तीन सौ रुपये दे दो, इतना ही फ़र्क है। कोई ज़्यादा पाँच या दस रुपये के चक्कर में असली और नकली पाँच और दस रुपये का ही डिफरेंस है, लेकिन वो पाँच दस रुपये का लोभ ना तो सप्लायर भाई छोड़ पा रहे हैं, ना एआईटी जो हमारे ए एआई करने वाले डॉक्टर हैं ना वो छोड़ पा रहे हैं। उस लोभ को छोड़ दो अगर आपको भी ज़िंदा रहना है और पशुपालक को भी ज़िंदा रखना है। पशुपालक ज़िंदा रहेगा तो आप ज़िंदा रहेंगे। और फिर ज़्यादा लंबा वीडियो ना खींचते हुए केवल और केवल ओरिजिनल semen, जैसे ये हमारा Commando जिस दिन से हमने एक फेसबुक लाइव में दिखाया था उस दिन से इसकी पाँच सात हज़ार semen की जो है डिमांड आ गई, लेकिन हमारे पास semen इसका तैयार नहीं है। कोई हज़ार हज़ार पाँच सौ semen इसके तैयार हुए, वो हमने गिने चुने भाइयों तक पहुंचा दिए। अभी थोड़ा थोड़ा semen देने लगा है, तो ज़्यादा दबाव ना डालें। इसका semen धीरे धीरे हम फील्ड में जो है वो लेके आते रहेंगे। अभी मैं बात करूं आप भाइयों के सामने कि HSB से संपर्क करने के लिए जो नंबर मैं आपको उपलब्ध करवा रहा हूं उस नंबर पे आप कॉल कर सकते हैं। मोस्टली कोशिश करें व्हाट्सअप आप करने की, और व्हाट्सअप पे मैसेज छोड़ेंगे तो आपका हम ज़रूर रिप्लाई करेंगे। और जो सप्लायर भाई हैं वही ज़्यादा फ़ोन करें, और जिस एरिए के पशुपालक ये वीडियो देख रहे हैं उसी एरिए के हर सप्लायर का कॉन्टैक्ट नंबर वीडियो में लगातार नीचे आप देख पा रहे हैं, तो आप उन कॉन्टैक्ट नंबरों पे फ़ोन करके हमारा semen जो है ले सकते हैं, मांग सकते हैं। ठीक है दोस्तों, कैसा लगा हमारा ये जो Commando है इसके बारे में आप कमेंट्स करके ज़रूर बताना। और जो भी भाई जुड़े हैं, अकेला semen station है जो डीएनए की गारंटी के साथ काम कर रहा है। अच्छे bull आप तक आएंगे, अच्छा बीज आप तक आएगा, और अच्छा बीज ही अच्छे बछड़े और बछड़ियाँ पैदा करेगा, अच्छी कटड़ी और कटड़ियाँ पैदा करेगा। तो किसानों के घर जो साठ, सत्तर, पचास हज़ार रुपये में भैंसें बिकती हैं, वो सवा लाख, डेढ़ लाख रुपए तक पहुँचेंगी, दो लाख रुपए तक पहुँचेंगी, तभी हम जो है उस किसान का फ़ायदा कर पाएंगे। अभी एक बात और ध्यान में आ गई, जैसे कि हमारे प्रधानमंत्री जी कह रहे थे किसान की आय दोगुनी करेंगे, तो किसान की आय को दोगुना ले जाने के लिए एक पशुपालन का जो धंधा है, एक पशुपालन का जो कित्ता है, वो बहुत बड़ा सहायक होगा इस डबल इनकम में जाने के लिए। जो कटड़े कटड़ियाँ या जो दूध वाली भैंसें साठ सूठ सत्तर हज़ार में जो पशुपालक हमारा बेच रहा है, बहुत सारा एरिया बहुत पिछड़ा हुआ है, वहाँ आप बीज को लगाएं, वो लाख डेढ़ लाख दो लाख रुपए तक की जो आप बातें हरियाणा पंजाब में सुन पाते हैं, वो दूसरी स्टेटों में भी हमारा जो semen यूज करेगा वो आगे जो है सिद्ध होंगी, आगे आएंगी। तो आप आंख बंद करके HSB का semen यूज करें। डबल प्रिंटेड स्ट्रो हैं, दो लाइनें प्रिंट हैं, कोई भी आप स्ट्रो उठाओगे हमारी तो उसकी डुप्लीकेसी नहीं होगी। मेरे को फ़ोन करने की बजाय या HSB के जो नंबर मैं उपलब्ध करवा रहा हूँ उन पे फ़ोन करने की बजाय आप केवल स्ट्रो को हाथ में पकड़ के देख लीजिए, उसके ऊपर दो लाइनें प्रिंट हैं, एक ऊपर और एक नीचे। ऊपर जैसे कि Commando को देख पा रहे हैं तो Commando लिखा है, नीचे देखोगे तो Hisar Sperm Biotech लिखा है। बार कोड जो है स्ट्रो के चारों तरफ रोटेट कर रहा है, तो वो ओरिजिनल semen ही होगा। जब इसकी कोई डुप्लीकेसी आएगी तो मैं स्पेशल वीडियो में, हर वीडियो में बताता रहूँगा कि जी कोई आदमी हमारी डुप्लीकेसी कर रहा है, लेकिन अभी अगले फ्यूचर में कोई साल डेढ़ साल दो साल तक कोई ऐसी संभावना नहीं दिखाई दे रही कि इसकी डुप्लीकेसी आ जाएगी। तो ठीक है जी, कैसा लगा Commando? जो भी भाई जुड़े हैं आंख बंद करके यूज करें। नमस्कार। कमेंट्स का ज़रूर आप हमें कमेंट्स करके बताएं कि क्या कुछ हम नया कर सकते हैं, क्या कुछ ऐड कर सकते हैं, किस जगह काम करने की संभावना है, क्योंकि ये जो लोग वीडियो देख रहे हैं ये एक शीशे की तरह होते हैं, सारा कुछ देख के ही बता देते हैं जी कहाँ आप कमियां कर रहे हो, कहाँ गलतियां कर रहे हो, वो भी हम तक पहुंचनी चाहिए। अकेला हमारा ही ऐसा फेसबुक पेज या यूट्यूब चैनल है जो जो हमें गाली भी देता है, वो कमेंट्स भी आप भाइयों को सीन होता है। नहीं तो ऐसे ऐसे फिल्टर लगा रखे हैं यूट्यूब वालों ने कि कोई कमेंट जो है गलत कमेंट आगे नहीं जा पाता, लेकिन हमारे यहाँ खुला दरबार है, कोई भी भाई किसी तरह का भी कमेंट कर सकता है। ठीक है दोस्तों, नमस्कार।